नमस्कार, माइग्रेन के सीरीज का ये तीसरा वीडियो है, इसमें हम कुछ फूट प्रड़क्ट के बारे में बात करेंगे, जो आपको माइग्रेन के अटाग में रिलीव देंगे, या जो आपकी इंटेंसिटी है, उसको कम करने की कोशिश करेंगे. अगर आपको ये चैनल अच्छा लगता है, तो प्लीज सब्सक्राइब कीजें, और अगर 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 आप मुझसे वेट लॉस प्लान या कोई भी डाइट प्लान बनवाना चाहते हैं, तो प्लीज विजिट www.mydietplant.co.in line पे, माईगरेग, के दो पार्ट हमने देखें, पहले में हमने बात की माईगरेऀण से related pauses और उससे होने वाले sign and sign up के बारे में, दूसरे वीडियो में हमने बात की की कौने làm हमें माइडरी में लेने चाहिए चीजें चोंडे करती कि इस विडियो को हम आगे बढ़ते है और वही बात उसकी थोड़ी आगे की बात इस विडियो में हम करते हैं माइगनेशियम का बहुत अच्छा रोल माना जाता है है हैडेक्स में माइगरेम के हैडेक्स में मैंगनेशियम ऑकसाइड mostly menstrual days of women menstruation पे बहुत अच्छे से काम करता है माइगनेशियम जैसे कि हमें green leafy vegetable, palak, methi इसमें से मिलता है हमारे sunflower seed में मिलता है आलू, शकरकन, brown rice से भी हमें माइगनेशियम अच्छी मातरा में मिलता है ऐसी कुछ studies पाई गई है जिसमें बोला गया है कि माइगनेशियम और migraine उनके साथ study की गई है और results positive आए है तो हो सकता है कि माइगनेशियम की कमी की वज़े से भी आपको यह चीज हो रही है या इसका deficiency proper हो जाए तो आपका migraine का pain कम हो जाए आपको उसे relief मिल जाए नम्बर दो पे है इस पे विटामिन B2 राइबो फ्लेविन विटामिन B6 पी कई बार माना जाता है युरोपियन अस्टडीज एक हुई थी उसमें नियूरलोजी जर्नल ऑफ नियूरोजी में वह पब्लिश हुई थी उसमें इनका रिलेशन बताया गया है कि high doses of riboflavin अगर आप लेते हैं तो बहुत मात्रा में migraine के attacks control में आ जाते हैं उसकी frequency कम हो जाती है तो अगर बहुत continuation में आपको migraine के attack आ रहे हैं तो उसको कम करने का का काम विटामिन B2 और विटामिन B6 और विटामिन B12 भी करता हैं so B12 के supplements भी दिए चाते हैं और डाएट में भी VITAMIN B12 आपको मिल जाता है विटामिन B2 B6 B12 आपको ड्राइ फूट्स NUTS से मिल जाएगा वेज़ेटेबल में हमारे मिलता हैं कि आपकी आपको प less time to get food,ач बोला गया जिंजरिस ने है दोनों में जिनजर लेना चाहिए और लेना नहीं चाहिए, बट अगर कम मात्रा में लेते हैं, तो जिंजर बहुत अच्छे से काम करता है आपके माइड्रेन में, वैसे भी हेडेक्स को थोड़ा सा अब होट बिवरेजिस जब लेते हो तो आपके हेडेक्स मिनिमाइज हो जाते हैं, So ginger tea might be helpful, तो आप लेके देखिए आपके food diary नोट डाउन कीचे Caffeine, या कॉफी लेने की बहुत लोगों को आदत रहती है जो frequent और बहुत मात्रा में कॉफी लेते हैं जैसे कि रोज का रूटीन है, दस बारा कप अप कॉफी को ले रहे हैं Caffeine, अगर आप एकात बार लेते हो, फ्रिक्वेंसी जादा नहीं चाहिए और ना कि उसका इंटेक हमें जादा चाहिए Caffeine induce करता है माइगरें को, लेकिन once a while वो आपके लिए दवाई का काम भी करेगा So उसको once a while मात्रा में लीजिए, उसका overdose मत कीजिए So overdose of anything will lead to the migraine, so यह चीजों की तरफ आपको ध्यान देना है Cold application या cold compress के बारे में बोला जाता है, क्योंकि blood vessels constrict हो जाएगी या nerves हो है, जो supply कर रही है तो वो constrict हो जाएगी और उसकी वज़े से pain थोड़ा सबसाइड हो जाएगा, during migraine आप नेक के पीछे, head जहां भी आपको headache हो रहा है और नेक को भी थोड़ा soothing लगेगा अगर आप cold application कर रहे हैं, कुछ Ayurvedic books भी मैंने पढ़िया, studies को भी मैंने देखा तो वहां भी कुछ local application बताई गई है जैसे कि हमारा nutmeg जो रहता है या जिसे बोला जाता है जाइफर बोलते है मराठी में उसका अगर powder पानी में mix करके आप अपने head पे लगा देते हो तो वह एक शांत, शांती देता है और you feel good इवेंट चंदन पाउडर भी आप अगर लगाते हो तो वह भी शांती देता है और वह peaceful लगता है और वैसे भी stress-free activity हमको करनी है जितना आप उस पे regular होगे आपकी lifestyle discipline रहेगी जितना हो सके proper diet, water intake, regular interval में meals और exercise regular आप करेंगे उतना ही migraine से आप बचेंगे सो जितना regular हो सते हो जाएए और migraine को overcome कीजिए और ट्यूंड रहेए नेक्स्ट वीडियो जल्दी ही मैं upload करूगी सो अपने comment box में जिस subject के बारे में या जो information आपको चाहिए food या disease के related प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखिए मैं उसके उपर रिसर्च करके आपके सामने वीडियो प्रेजेंट कर सकूँ थैंक्यू वेरी मच्च